आज मैं आपको दिखाने जारी हूं कि मैं अपने साइट का बेट साइट टेबल कैसे अरेंज की हूं बेट साइट टेबल को मैं अपने रिक्वार्मेंट के कॉर्डिंग अगनाइस की हूँ और अगनाइस रखने का मज़ा यह है कि मैं जब भी जो चीज़ चाहती हूं मुझे इसली मिल जाता है सो वन शोट पी अगनाइस चो लिव एक क्लटर फ्री लाइफ अब मैं अपने बेट साइड टेबल मैं अपने एक और्डिंग उगनाइस जाएसे लगता है क्योंकि मेरे फ्रिक्वेंट नीड़ियर आ इटम्स यो हैर्ड शो मैं अपने बड़ साइड टेबल मेरी बेट साइड टेबल में तू द्रावर्स हैं और वन स्मॉल काबिनेट है जहां कि मैं एक नॉवल रखी हूँ एक पिन और एक प्लानर प्लानर के साथ मुझे एजी होता है जो भी चीज मुझे प्लानिंग करना होता है साइड में उसके मैं फ्यू आई ड्रॉप्स, होमियोपैट मेडिसीन, बाम, अमरी तांजन जो कि हमें लेट नाइट में कभी भी जुरुत पड़े तो मैं एजली निकाल सकूँ मैं इसी एक ट्रांस्पिरेंट बॉक्स में रखी हूँ इस ट्रांस्पिरेंट बॉक्स में मैं लेवेंडर एसेंशियल ओईल रखी हूँ नेल कटर और अपना डेली मेडिसिन्स रखी हूँ इन एनई शोट अफ इमर्जेंसी मैं एंटिसप्टिक क्रीम, बेतनोवेट एंड फूट क्रीम यह सारा मैं इस टाइप के बॉक्स में रखी हूँ इसमें मैं फ्यू बैन्डेट भी रखी हूँ जस्ट उसके बराबर में मैं एक ट्रांस्पेरिट बॉक्स में मैं इयर बर्ट्स रखी हूँ और फिर ये कॉटन पैट्स इस टाइप के और नाइज करने से होता है कि रात में भी अगर आपको अर्जेंट मीट पड़े तो आप निकाल सकते हो क्योंकि मेरे ड्राउर पे ज़्यादा स्पेस है तो मैं अपने सेकेंड ड्राउर का यूज मैं फर्स्ट एट किट रखने के लिए की हूँ इस क्रिस्टल बॉक्स में मैं पावर बैंक रखी हूँ इयर फोन एंड फ्यू स्पियर स्पेक्स रखी हूँ जो मेरा और मेरे हबी का है इस स्मॉल पकेट में मैं अपना चार्जर रखी हूँ कि कभी भी हमें ज़रुत पड़े तो हम इसी से निकाल सकें यह हमारे बेट साइड टेबल का स्मॉल काबिनेट है इसमें कि मैं एक बास्केट में मैं स्टीन प्रेस आईरन और इस पाउच में मैं एक बिग सीजर और एक स्मॉल सीजर रखी हूँ इस केट इस मेंली यूज़ तो कीप और मॉस्कीटो रपलेंट लाइक ओल आउट एंड मॉस्कीटो कॉल्स नाइट टाइम मसाज के लिए मैं एक फिगारो का ओलिव ओयल यहाँ पे प्लेस करके रखती हूँ और जस्ट उसके बीछे में मैं तूथ पिक रखी हूँ टूथ पिक तो मैं डाइनिंग टेबल पे भी रखती हूँ लेकिन कभी रात में जुरत पड़े तो और इस केट में मैं मौथ फ्रेशनर रखती हूँ इप यू लाइक आवर वीडियो दो लाइक शेयर और सब्सक्राइब आवर चैनल and don't forget to hit the bell button to get the further notification thanks for watching